नमस्कार मित्रों आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन आपसे आगरो और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियो डाले जाते हैं उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं जिससे कोई भी उपाय या शास्त्री जानकारी आपसे चूटता जाए धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच चर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे 27 मई के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है जेश्ट का तिथी कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा की तिथी गुरुवार का दिन है नक्षत रहे जेश्ट है योग है सिद्ध और करण है कॉलव और व्रत्प और पर्व की अगर बात करते हैं तो नारज जैनती का परवाज मनाया जा रहा है तो यह तो बात रही आज के पंचांग की अब चर्चा करते हैं राशिफल की तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेश राशी की मेश राशी वाले जातक के लिए व्रिद्धी लोगों के लिए कारेस्थल में इस्थितिया चुनाटी पूर्ण रह सकती हैं नौकरी व्योसाई में थोड़ी से आज कठिनाई की इस्थिति का सामना करना पड़ेगा ओम कैवल ये शुकदाई नमहमंतर का एक सो आठ बार जाप करें और दिल की बात आप हर किसी से चर्चा करें मिथुन राशी मिथुन राशी वाले जातक लोगों के लिए कारोबार में आकस्मिक धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग आपके लिए दिखते हैं उम गजाननाई नमहमंतर का एक सो आठ बार जाप करें और आलस से बिलकुल भी आपको आज नहीं सुहाएगा करक चुटी-चुटी परशानियों का सामना करना पड़ेगा हलांकि काम के अधिकता रहेगी लेकिन कठिन परिश्च्रम से कारियों में सफलता प्राप्त आप कर पाएंगे ओम गतिनी नमहमंतर का एक सो आठ बार जाप करें और संध्या काल में अध्यान आपको बिलकुल नही चाहिए तुला राशी तुला राशी वाले जातक लोगों के लिए व्यावसाय दंदा मध्यम रहेगा और कारेशित्र में बाधाएं रहेंगी ओम ग्रह पताय नमहमंतर का एक सो आठ बार जाप करें यात्रा में लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए व्रिश्यक रा राशी वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक द्रिश्टी से इस्तिती मजबूत होगी लेकिन पारिवारिक समस्याएं जीवन में आएंगी ओम चक्रणे नमहमंतर का एक सो आठ बार जाप करें और वाहन का प्रयोक बहुत सावधानी से आपको करना चाहिए मकर राशी मकर राशी वाले जातक लोगों के लिए धनलाप की इस्तिती आपके लिए बनती है लेकिन कारोबार की जो कारोबार विस्तार की जो योजनाएं आप बना रहे हैं उसके लिए अभी समय उचित नहीं है आपको थोड़ा सा इंतिजार करना चाहिए उम चंडाई नमहमंतर का एक 108 बार जाब करें किसी व्रिद्ध व्यक्ति का अनादर या अपमान करने से आपको बचना चाहिए मीन राशी मीन राशी वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन मिले जुले प्रभाव लेकर करके आएगा व्यावसाई में लाब मिलेगा कारशेत्र में सहकर्मियों का पू क्या करना चाहिए और क्या करना चाहिए अब हम लोग बात करेंगे आज के महापाई की जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि भागेशाली लोगों की तरजनी हमवह सती ऐसी होती है आए जानते हैं अंगुठे और मध्यमा उंगली के बीच जो उंगली होती है उसे तरजनी उंगली यानि फर्स्ट फिंगर इंडेक्स फिंगर या पॉइंटर फिंगर भी कहते हैं इस उंगली के नीचे गुरू परवत यानी गुरू का इस्थान होता है जूपिटर का इस्थान होता है व्रहस्पती का इसलिए इस उंगली को धर्म और धन का इस्थान कहा जाता है इसी कारण से इसमें पुखराजधारन करते हैं क्योंकि यह व्रहस्पती की उंगली होती है अपनी इस उंगली को आप बहुत गौर से देखें उंगली की लंबाई कितनी है और इसका जुकाव के सोर होता है हस्तरेखा विज्ञान में ऐसा कहा जाता है कि तरजनी उंगली की लंबाई अगर मध्यमा यानि बीच वाली उंगली से अधिक है तो व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा भागेशाली होता है ऐसा व्यक्ति स्वभाव से गंभीर होता और उच्च पद को प्राप्त करता है बहुत ही निश्ठावान होते हैं इनमें दूसरों की मदद करने की स्वभाविक प्रविर्ति होती है यह जिन कारें से जड़े होते हैं उसमें कारे कुशलता हासल करते हैं अपनी इस प्रविर्ति के कारण जीवन में यह सफल होते हैं लेकिन इनमें असत्य बोलने की का प्रयास करते हैं मद्यमा उंगली से यह उंगली दूर होने पर यानि गैप अगर अधिक है ऐसी इस्तिती में व्यक्ति बहुत अधिक जूट बोलने वाला होता है हस्तरेखा विज्ञान के नुसार तरजनी की लंबाई मद्यमा के बराबर होने पर व्यक्ति असमान मानसिक वाला होता उसका मेंटल बैलेंस ठीक नहीं होता तरजिनी उंगली का जुकाव अगर अंगूठे की ओर है तो यह दर्शाता है कि व्यक्ति बहुत अदिक महत्वा कांक्शी और द्रड़िक्षा वाला है इसके विपरीत यह उंगली मध्यमा की ओर अगर मुड़ रही है तो य इनमें निर्णे की शमता की जो है वो कमी होती है और छोटी सी असफलता से यह घवरा जाते हैं दुखी हो जाते हैं या हताश निराश यह बहुत जल्दी हो जाते हैं तो दोस्तों आशा करता हूँ कि शास्त्र से जुड़ी होई बातें ग्यान की बातें जो आपको मेरे य सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमतकारी उपायों के वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद अपनी किसी भी व्यतिकत समस्या के लिए मुझसे परामरश और समाधान चाहते हैं यानि आप अपनी किसी भी परस्टतेशन और रेमेडियो चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं ese केलिफोनिक कंसल्टेशन फोन पे बात करना और दूसरा फेस टू-फेस यानि पर्सनल मीटिंग के करना आप हमें फोन के माध्यम से इमेल और वाट्सप के माध्यम से अपॉइंट्मेंट बुक कर सकते हैं हमारा नंबर है ट्रिपल नाइन जीरो सेवन टू-4131 आपको दो न पर आप अमें इमेल भी कर सकते हैं मित्रों आजकल फोन कॉल्स बहुत जादा है और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं फोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं ऐसे में इमेल और वाट्सप करना सबसे बहतर तरीका है जटिल समस्या हो या भाग के बाधा हो व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवायक जीवन में हो सुक्का भाव पाईए अपनी समस्त जोतिशिय तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाव आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने, प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा, व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर एमेल करें sharma.webhub at the rate gmail.com पर झाल